नमस्तर आप देख रहे हैं जी टीव नियूज उमरिया जीले में इन दिदो क्रोना मरीजों की संख्या निरंदर बढ़ती जा रही है जहां आज दिनांग तक जीले में क्रोना से 12 लोगों की मौत हो चुकी है एवं कई लोगों की जैस रिपोर्ट पॉजिटिव आजाने के बाद उन्हें स्वाथ फिभागवरा होम क्रोन टाइंड किया गया है लेकिन हुम क्रोन टाइंड हुए कुछ लोग नेमों का पालन नहीं कर रहे है जिसके कारण क्रोना संक्रमर का खत्रा जीले में बढ़ता जा रहा है जिले के नरजाबाद नवासी महिला को उपचार के लिए जीला होस्पिटल लाया गया जहां जाज के तरान क्रोना संक्रमित महिला पाई गई ऐबं जीला होस्पिटल में ही उसका मौथ हो गए वे जीला हॉस्पिटल के डाप्टर संदीव सी ने बताया कि नरजाबात निमासे मैला जाज के दरान क्रोना पॉसिटिव पाई गई एवं उनकी उम्रित्तिव हो गई जाग क्रोना गाइडलाइन के अनिस्वार प्रजासन के मौशुद्की में उनका अंतिम संस्कार मुक्ति धाम में किया गया है एवं चीले वासुए से अपिल कि जाती है कि क्रोना काल के दारान मास्क लगा कर सोचल टेस्टिंस का पालन करें जिसके क्रोना जैसे महामाली से ब वाली है उनकी उमर चुवन साल है उनको भी ढंक से मेरा अच्छे से नाम भी मेरा बुने हो तियां यह पाता चलता विजनों वजे कि इस वासी को आ गए है और लोगों में सावधानी थी नागरी किस्वर्पर भी योग उसका पारण कर रहे थे प्रशासी किस्वर्पी कर अब देख रहा हूं कि जब खोरोना का किस्वर्प हो रहा है लगातार केसिस भढ़ दे है छीले में लगबद एक दर्जन महुत हो चुकी है ताब लेबल पर चाहिए प्रशासी कि लेबल पर देखने हैं आप या नादरी किस्वर्पर गर रहे हैं बहुत हिलाई है बहुत सब्सक्राइब कर रहे हैं कि अपने आपदा को बढ़ाने का और आमिंत्रिफ करने का चाहिए और प्रशासन को जो लोग इसका पालन नहीं कर रहे हैं उनके खिलाब कर रहे हैं प्रशासन के अंदर करोना का जो लागडाउन उसके बाद कहर दिरंतर बड़ता चला है अभी जो बारत सरकार की गाइडलाइन है चौते स्टेश के उसमें बहुत सारी छोटे में परन्तों यह जो करोना है यह बड़ा गंभी रूप से कम्यूटी में चला गया है समाज में चला गया है लोगों के टोले में चला गया है लोग ध्यान नहीं देते दूस्ती तरफ शाशन प्रसाशन की गाइडलाइन है हेल्ड़ डिपार्मेंट की और वहो इसमें ब्यक्ति को जो कॉरोना सब्सक्राइब नवजाबाद करो निगेटिव को सवास्त विवाक कि लापरवाई और यह कहना चाहते हैं जूब हुआए करने परहाइज करें का नाम उज़ागर करें जिससे कि लोग परहेज करें कि अब अस्पतार से ज्यादा वोग अपने घरों में रहना चाहते हैं और लोगों को पता नहीं चल पाता है क्लोहाइज तो इस मिशनमे अहुआ करते हैं कि गंभीजता से लें और जो व्यक्ति करोना पॉश्टिक पाया जाता है उसका नाम प्रकासित करना है जिससे कि समाज के अनलोग में उससे परहज कर से हुआ हों कॉरेंटाइन के मामले में मैंने व्यक्तिकत रूप से कलेक्टर हुआ यह से बात की थे कि सर यह जो हों कॉरें से कमेटी बनाएंगे और कमेटी से निग्दानी करेंगी पर दुम्हां मानता हुआ कि जो कमेटी काया क्लेक्टर हुआ है कि दौरा बनाई गई है राजव सवास्तर दिकारी उनाकाम साभी तो है लोग आज वी जो हम कॉरेंटाइन करोना पॉस्टिव हैं किसी निमों का प अभी नवरोजाबार में एक महिला पाईगे जिसको सैडोल बेजा गया सैडोल में निगेटिव रिपोर्ट आई फिरो घाराई घरानी को आदे उसका स्वास्ति विगड़ा तुझी जाज कराईगी दबा कराईगी जिसमें उसकी मृत्तु के बाद उसकी जो रिपोर्ट आत प्रदेश बासियों से जन्मानस से मेरी अपील है क्योंकि मनुष्ट बहुत समयदार पाणी है बहुत जल्दी अरबात को समयता है लेकिन हमारे करोना का जोई माहा मौत का इसके लोगों को बार-बार सासन सभी समझाइशते रहे हैं कि सोचल डिशन सेंग का पालन करो मास् पनावस्वक सहर या बजार में या कहीं एक त्रिश बीड़ नमा लगाओ लेकिन हमारी समाज इतनी ज्यादा वो हो चुकी है कि जागरूपता खतम करके जहां कहीं देखो बजार में देखो दुकान में देखो सहर में देखो मंदिलों के इधर उदर कहीं भी किसी भी सब बोचल देखे तो इतनी विड़ लगाई रहते हैं दप साथ स्वास्वाग के परमर्स अंसाल लोगों को होन्-कुरण टाइन किया जाता है स्वास्वाग के अनसार उनके लिए दवाईनें और चार करने का बताया जाता है यहां बताया जाता है लेकिन देखाए जा रहा है सब्सक्राइब करना संक्रमित गूम रहा है और उससे भी हमारे यहां बहुत ज्यादा भी मेल रही है क्योंकि लोग होने के बाद अपने आपको सुतंत्र मांते हैं नियम का पागल करना नहीं जानते हैं और सुकंतता के साथ में गुंगते हैं और इस करोना को बहुत हलका ले करके लोगों के बीच तक जा रहे हैं यह बहुत बड़ी ही अगात बीमारी है अगात रोग है इससे बचना हमको सबको बहुत जरूरी है अज जागरूप नागरिक हैं हम पढ़े लिखे हैं और इसके बाद अगर हम इस गल्तियों को बार बार दोरा रहे हैं तो हमसे बड़ा शायद कोई गल्ती करने वाला थी है नोजवास से एक पिसेंट तो है रिखर होके आई थी जिनकी अगर वालत खराब थी और उनका ऑक्सिजन कंसेंट्रेशन जो पचास पर तिससे मीचे आगा था इनका तक काल इर्याग चारू किया गया उनकी सेंप्लिंग कराएगी सेंप्लिंग रैपिट किप से वो कॉस्टी नीगी और 15-20 नगवार उनका ग्यान की गया अगरे जो है पूरे प्रोटोकाल के साथ पूरिक प्रोटोकाल के लुशाइब आपके शाइब करता हूं कि वो पूरिट नेम्टों से बचाओं के लिए जो है मास्क कड़ना से लिस्टेंसिंग ये दोनों बहुत जो है कडाई से इसका पावन करें और हमिसा ध्याम रखे कि कोई वी ले अच्छा नसी संबंदी दिहाई देने पर तक साव अस्पताव में संपर्थ करें अपनी सेंपनी करवाएं और तक साव अपना एगार चालू करना है क्योंकि सारा प्रसासनिक हमला श्वास्ति व्राग का हमला गुस्तेदी से लगा हुए लेकिन जब टक जो है आम जन्मान स्योग नहीं करेगा इसमें हम सफल नहीं होता है